serial Udaariyaan में फतेह जो है वो तेजो से कहता है कि अगर आज तुम अपना फ़ैसला बदल ली होती, अगर आज तुम वो घर छोड़ दी होती तो आज ये स्थिति देखने को नहीं मिलती। फतेह सारा का सारा इल्ज़ाम तेजो के ऊपर डाल देता है, कहता है कि मैं उस घर में तो तभी रहूँगा ना जब तुम वहाँ पे नहीं रहोगी, क्योंकि एक छत के नीचे जैस्मीन, मैं और तुम नहीं रह सकते हैं। यहाँ पर तेजो कहती है कि तुम्हें मालूम है कि मैं सिर्फ और सिर्फ अंकल की वजह से उस घर में हूँ। वेल, अब जो है ये दोनों लॉकअप में है, लॉकअप में है और दोनों के बीच में अब बातें हो रही हैं, जहाँ जैस्मीन ने बात को बिगाड़ दिया है। जहाँ जैस्मीन ने बात को बिगाड़ दिया है, वो जाकर जेल में ये बात कह देती है जेलर से कि ये मेरा पति है, और उसके पहले तेजो और फतेह ये कह रहे थे कि हम दोनों हस्बैंड वाइफ है, इसलिए ये मामला और गड़बड़ा जाता है सिर्फ और सिर्फ जैस्मीन की वजह से। दोनों नहीं निकल पा रहे हैं जेल में। अब जेल में जो है अब तेजो और फतेह के बीच में बातें हो रही हैं, जहां अब तेजो ने कह दिया है फतेह से कि अब जो है वो फतेह को डाइवोर्स दे देगी। वो साफ कहती है कि मैं कभी नहीं चाहती हूँ कि हमारे घर में कोई भी प्रॉब्लम हो और इसलिए मैं तुम्हें डाइवोर्स दे दूंगी और मैं पापा जी को कह दूंगी कि मैं मूव ऑन करना चाहती हूँ। कहीं ना कहीं तेजो अब अपने ऊपर बात को लेते हुए उस घर को छोड़ देगी। ये सब बातें तो हो जाएंगी, लेकिन लॉकअप में आप देखेंगे कि कैसे फतेह जो है वो तेजो के कंधे पर अपना सर रखकर चैन की नींद सो रहा होता है। देखना ये है कि क्या सचमुच फतेह और तेजो अलग हो पाएंगे। कहीं ना कहीं इनका कनेक्शन तो ज़रूर जुड़ा हुआ है।